हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज कुमार यादव, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और मैं आपके लिए लाया हूँ एक शानदार वीडियो जिसके माध्यम से आप किसी भी दिनांक का मेरे ट्रिक के माध्यम से कौन सा दिन है इसको निकाल सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले ए, मैं एक डेट लेता हूँ, उसका मैं दिन निकाल के दिखाता हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको ट्रिक बताऊँगा। उस ट्रिक के माध्यम से आप कोई सा भी दिनांक का दिन निकाल सकते हैं। जस्ट सपोज मैं निकालता हूँ एक 26 जून उन्नीस सौ तिरानवे। ठीक है, 26 जून उन्नीस सौ तिरानवे को कौन सा दिन था, तो ठीक है मैं ट्रिक के माध्यम से बना रहा हूँ। उसके बाद फिर मैं आपको ट्रिक को कैसे यूज करना है ये, ये बताऊंगा। 26, तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे 26। ठीक है, जून, जून के लिए ट्रिक मैं यूज कर रहा हूँ 3। ठीक है, उसके बाद फिर है उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे में शताब्दी, शताब्दी का जो 1900 है अपन लोग हम तिरानवे हटा देते हैं पहले। ठीक है, तो यहाँ पे बच गया 1900, तो 1900 के लिए ट्रिक आ जाएगा 1। अब बच गया तिरानवे। अब तिरानवे के बाद इस तिरानवे को 4 से भाग देना है और जो भी भागफल आएगा उसको यहाँ पे डालना है। तो ये 4 हो गया, ये 2 और ये हो गया 3, तो ये आ गया 23। उसके बाद इन सब को जोड़ने के बाद 7 से इसको डिवाइड करना है। ठीक है, 7 से डिवाइड कर देंगे। सबसे पहले अब जोड़ते हैं हम लोग 26 plus 3, 29 plus 1, 30 plus 93, 123 plus 23, कितना हो गया 146 डिवाइड बाई 7। अब इसको हम लोग 7 से डिवाइड करते हैं, फिर जो भी शेष फल या रिमाइंडर जो बचेगा उसको हम लोग देखेंगे कि कौन से दिन पे वो सेट हो रहा है। तो इसको डिवाइड करते हैं सेवन, सेवन टू या फोर्टीन, और बच गया हम लोग का सिक्स। सिक्स क्या बचा, रिमाइंडर या शेष। ठीक है, अब शेष क्या कितना बचा, 6। अब 6 को हम दिन के कोडिंग से देखेंगे तो 6 को क्या था, शनिवार था। अब इसको हम लोग कैलेंडर में चेक करेंगे तो 26 जून उन्नीस सौ तिरानवे को शनिवार था। आप चेक करके देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं कि कोड को कैसे यूज करना है, उस ट्रिक को कैसे यूज करना है, और ट्रिक को यूज करने के बाद हम किसी भी दिनांक का दिन बड़े ही इजी, मतलब इजी वे से, सरल तरीके से निकाल सकते हैं कि इस दिनांक को कौन सा दिन रहेगा, जो कि कंपटीशन एग्जाम में भी पूछे जाते हैं और खेल-खेल में हम लोग यूज भी कर सकते हैं। किसी का डेट ऑफ बर्थ पता है तो हम लोग दिन निकाल सकते हैं कौन सा दिन है। ठीक है, चलिए आइए दोस्तों मेरे साथ। सबसे पहले है शताब्दी। ठीक है, शताब्दी में कैसे आएगा, एक, एक आएगा शून्य शून्य एक, ठीक, यहाँ से स्टार्ट होता है हम लोग का शताब्दी वर्ष, ठीक है। तो सपोज एक जनवरी शून्य शून्य एक, इस दिन हम लोग क्या मानते हैं, इसको आधार मानते हैं और इसको सोमवार लिए लेते हैं, ये हम लोग का बेस है, ठीक है। एक जनवरी शून्य शून्य एक ये हम लोग का आधार है, बेस है, और इसी को हम लोग क्या मानते हैं, सोमवार। तो इसके अकॉर्डिंग हम लोग शताब्दी का कोड रेडी किए हैं, जिसके लिए एक हो गया। अब एक से हम लोग सौ तक गए तो ये सौ वर्ष हो गया, फिर आ गया दो सौ वर्ष, फिर आ गया तीन सौ वर्ष, फिर आ गया चार सौ वर्ष, उसके बाद फिर चार सौ के बाद फिर हम लोग आगे ऊपर बढ़ेंगे तो उसके बाद फिर पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, इसी का रिपीटेशन होते जाएगा। आठ, नौ सौ, हज़ार, ग्यारह सौ, बारह सौ, फिर आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा तेरह सौ, ये आ जाएगा चौदह सौ, ये आ जाएगा पंद्रह सौ, ये हो जाएगा सोलह सौ। इसी तरह ये कंटिन्यू बढ़ते रहेंगे। ये मात्र क्या है, शताब्दी का कोड है। शताब्दी मतलब सन जैसे रहता है उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ पंचानवे, दो हज़ार, ये सब। तो उसके लिए हम लोग कोडिंग रेडी किए हैं, वो है फाइव थ्री वन ज़ीरो। इसमें जो चार सौ है, आठ सौ है, बारह सौ है, सोलह सौ है, ये सब आ जाएगा एक लीप शताब्दी वर्ष, लीप शताब्दी वर्ष, ये लीप शताब्दी वर्ष। अब लीप शताब्दी वर्ष क्या होता है, जो चार सौ से पूरा पूरा डिवाइड हो जाए, पूरा पूरा भाग चले जाए, उसको क्या बोलते हैं, लीप शताब्दी वर्ष बोलते हैं। जैसे मैं चार सौ से डिवाइड करूंगा इसको तो ये हो जाएगा एक बचेगा, चार सौ से पूरा डिवाइड हो, जीरो बचेगा, चार सौ से पूरा डिवाइड हो जाएगा। ये भी आठ सौ है, चार सौ से डिवाइड हो जाएगा। बारह सौ है, चार सौ से डिवाइड हो जाएगा। सोलह सौ है, चार से डिवाइड हो जाएगा। तो ये क्या है, लीप शताब्दी वर्ष है, ठीक है दोस्तों। तो उसके लिए अपन लोग कोडिंग क्या यूज होगा, जीरो, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग सौ, सौ है जो चार सौ से तो डिवाइड नहीं होगा, बट चार से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। या तो ले लेते हैं पंद्रह सौ या तो उन्नीस सौ, ये क्या है, चार से डिवाइड हो जाएगा बट चार सौ से डिवाइड नहीं होगा, तो वो किस में आएगा, लीप शताब्दी वर्ष में नहीं आएगा। तो उसके लिए आप लोग कोडिंग रेडी किए हैं, हंड्रेड के लिए आ जाएगा फाइव, टू हंड्रेड के लिए आ जाएगा थ्री, थ्री हंड्रेड के लिए आ जाएगा वन, फोर हंड्रेड। ये क्या है, लीप शताब्दी वर्ष हो गया और चार सौ से पूरा पूरा भाग चले जा रहा है, इसलिए ये चार सौ का क्या बोलते हैं, कोडिंग हो जाएगा जीरो। ठीक है, ये हम लोग को याद रखना है दोस्तों। क्या याद रखना है, पाँच तीन एक शून्य। उसके बाद इधर काउंटिंग कर लेंगे सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, इसी तरह ये आगे कंटिन्यू बढ़ते रहेगा। इसके लिए कोडिंग है पाँच तीन एक शून्य। ये किसका हो गया, शताब्दी का कोडिंग। उसके बाद हम लोग आते हैं माह में। माह का कोडिंग क्या है, सिक्स टू फाइव, छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस शून्य तीन सौ चौदह। ये क्या है, माह का कोडिंग। माह के कोडिंग को आप कैसे करेंगे, ये जनवरी लेंगे फर्स्ट, फिर फरवरी, मार्च, उसके बाद फिर अप्रैल, मई, जून, फिर जुलाई आ जाएगा अप्रैल के बाजू में, फिर आ जाएगा अगस्त, सितंबर, फिर अक्टूबर आ जाएगा जनवरी के बाजू में, और नवंबर आ जाएगा फरवरी मार्च के बाजू में, और दिसंबर, दिसंबर आ जाएगा सबसे लास्ट में। तो इसके लिए कोडिंग रेडी किए हैं छः सौ पच्चीस शून्य तीन सौ चौदह। तो जनवरी के लिए कोडिंग हो जाएगा छः, और ये अक्टूबर है अपना, तो ये इसका कोडिंग हो जाएगा छः। इसके बाद आते हैं फरवरी मार्च, इसके लिए कोडिंग हो जाएगा दो, और उसी में क्या है नवंबर मंथ है तो उसके लिए कोडिंग हो जाएगा दो। और अप्रैल और जुलाई इसके लिए कोडिंग हो जाएगा पाँच, मई के लिए हो जाएगा शून्य, जून के लिए हो जाएगा तीन, अगस्त के लिए हो जाएगा एक, और सितंबर और दिसंबर के लिए हो जाएगा कोडिंग चार। इसको दोस्तों हम लोग को याद रखना है, याद रखेंगे और कोई सा भी दिनांक का इजी से हम लोग दिन निकाल सकते हैं। अब दिन के लिए कोडिंग है एक सरल है। दिन के लिए कोडिंग क्या है, सीधा रविवार को शून्य लेना है, उसके बाद फिर सोम, मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि कंटिन्यू क्रम में ले लेना है, जीरो एक one two three four five six. ठीक है दोस्तों, हम लोग को याद हो गया शताब्दी का कोड पाँच तीन एक शून्य, उसके बाद फिर माह का कोड छः दो पाँच शून्य तीन एक चार, और हो जाएगा दिन का कोड। दिन का कोड हो गया जीरो, रविवार को ले लेंगे, उसके बाद एक दो तीन चार पाँच छः। अब इसके बाद कोई सा भी डेट का हम लोग क्या निकाल सकते हैं, दिन निकाल सकते हैं। जस्ट लाइक सपोज कुछ भी डेट ले लेता हूँ,
चलिए दोस्तों, हम लोग इस डेट के हिसाब से लेते हैं। केवल आप लोगों को दिख रही होगी, मैं डेट बता रहा हूँ 12 मई 2021। हेलो दोस्तों, मैं सर से कुछ डेट पूछता हूँ, उस दिन कौन सा दिन पड़ेगा वो बताएंगे।
बारह बारह मई दो हज़ार इक्कीस।
हेलो दोस्तों, मैं सर से कुछ डेट पूछता हूँ, उस दिन कौन सा दिन पड़ेगा वो सर बताएंगे। तो चलिए, ये स्क्रीन में केवल मैं ही दिख रहा हूँ और सर नहीं देख पा रहे हैं। तो चलिए 12 मई 2021 को कौन सा दिन पड़ेगा ये बताइए।
ठीक है दोस्तों, तो हम लोग इस ट्रिक को यूज करते हैं और 12 मई 2021 को कौन सा दिन था ये पता करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं दोस्तों ट्वेल्व, ये क्या है अपना जो डेट दिया है उसको लिख लिया। अब उसके बाद क्या दिया है, मई। मई मतलब क्या आ जाता है, माह। अब माह के लिए हम लोग कोड रेडी किए हैं मई। मई का देखते हैं तो इसके लिए कोड कौन सा है, शून्य। ठीक है, तो लिखते हैं यहाँ पे शून्य। अब उसके बाद आ जाएगा 2021। अब 2021 में कैसे लेना है, तो हम लोग 21 को हटा देते हैं, यहाँ से हम लोग लेते हैं 2000। ठीक है दोस्तों, अब 2000, 2000 के लिए कोडिंग कौन सा रेडी किए हैं, ये आ जाएगा 1300, 1400, 1500, 1600, फिर आगे बढ़ेंगे 17, 18, 19 और यहाँ पे आ जाएगा 2000। तो 2000 के लिए कोडिंग कौन सा रेडी किए हैं, शून्य आ गया। ठीक है, उसके बाद दोस्तों क्या बचा हुआ है हम लोग के पास, 21। तो 21 को लिखेंगे, ये हो गया। अब इसके बाद और क्या करेंगे, 21 को 4 से डिवाइड करेंगे और जो भी भागफल आएगा, भागफल आएगा उसको यहाँ पे फिर जोड़ेंगे। तो इसको डिवाइड करते हैं 4 से, ये हो जाएगा 5। ये क्या आया, भागफल। ठीक है, एक शेष फल बचा है, शेष फल को ध्यान नहीं देना है, ओनली भागफल को लेना है। तो यहाँ पे आ जाएगा भागफल 5। अब उसके बाद दोस्तों इन सबको जोड़ने के बाद 7 से भाग दे देना है और जो भी शेष फल आएगा उसको हम लोग अपने दिन के कोडिंग से मैच करेंगे और पता लगाएंगे कि 12 मई 2021 को कौन सा दिन था। ठीक है दोस्तों, तो फिर देखते हैं आगे, जोड़ते हैं, जोड़ने के बाद और 7 से भाग करके देखते हैं तो ये हो जाएगा 12, 12 के बाद 1 13, 13 10 23, 23 10 33 और 33 5 कितना हो गया दोस्तों, 38। इसको हम लोग 7 से भाग देते हैं। अब 7 से भाग देंगे तो उसके बाद हमको शेष फल पे ध्यान देना है, क्योंकि शेष फल को के हिसाब से हम लोग दिन का कोडिंग तैयार किए हैं और उसके बाद सीधे सीधे हम लोग को दिन मिल जाएगा। तो इसको 7 से भाग देते हैं तो कितना हो जाएगा, सात एक कम सात, सात पंचे पैंतीस। ठीक है, ये हो ग-, हो गया भागफल। हमको भागफल पे ध्यान नहीं देना है, हमको शेष फल पे ध्यान देना है। तो ये 35, 35 आया, तो शेष फल कितना बचेगा दोस्तों, 3। ठीक है, 3। अब 3 क्या है, हम लोग जो दिन का कोडिंग बनाए हैं, ठीक है, उसमें देखते हैं 3 कौन सा दिन आता है। 3 आता है बुधवार को, वेडन-, वेडनेसडे। ठीक है, 3। अब उसके बाद हम लोग इसको कैलेंडर मैच करके देख सकते हैं कि 12 मई 2021 को बुधवार था। आप चेक करके देख सकते हैं। ये रहा कैलेंडर का एक टॉपिक जो एक ट्रिक की दुनिया में एक अहम रोल निभाती है। तो इस ट्रिक को याद रखो और कोई सा भी दिनांक का दिन ऐ-, ऐसे ही इजी पता कर लो। ओके, thank you दोस्तों।